हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशा, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों ethereum एक ऐसा प्रोजेक्ट जिसके ऊपर बहुत सारा डेवलपमेंट हो रहा है और ख़ास तौर पर बात करें तो जिन प्रोजेक्ट्स में आज हम ट्रेड कर रहे हैं, चाहे वो डेफी के प्रोजेक्ट्स हों या एनएफटी के प्रोजेक्ट्स हों, कहीं ना कहीं उनका एक जनरेटर या उनका एक बेस या फिर हम कह सकते हैं उनका फादर कहीं ना कहीं ethereum है। एंड अगर हम लोग ethereum की बात करें तो ethereum से हम बहुत ज़्यादा परेशान भी हैं इस टाइम पे, जो कि उसकी गैस फीस है। ऑब्वियसली इसमें बहुत ज़्यादा हाई गैस फीस हमें पे करनी पड़ती है। लेकिन आज के दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ ethereum के आने वाले उन फॉक्स या फिर अपडेट्स के बारे में जो कि ethereum की चेन के लिए या फिर ethereum के फ्यूचर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। और इन अपडेट्स के बाद में ethereum में बहुत सारे मेजर चेंजेस आने वाले हैं जो कि ethereum की प्राइसेस को तो स्काई रॉकेट करने में हेल्प करेंगे करेंगे, प्लस जो आज के इशूज़ ethereum के साथ हैं और जो आने वाला फ्यूचर ethereum के साथ यहाँ पे बिल्टअप हो सकता है उसके लिए भी एक नींव यहाँ पे रखने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से आके पूरा जरूर देखिएगा, समझाता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हैं एंड थोड़ा सा यहाँ पे मैं आप डिटेल में समझने की कोशिश करेगा ताकि आपको अच्छे से समझ आए कि क्या-क्या अपडेट्स होने वाले हैं। तो पहले हम लोग फंडामेंटल्स पे बात करेंगे एंड फिर टेक्निकल्स पे चलेंगे कि क्यों पॉसिबिलिटी है कि ethereum यहाँ पे $10,000 इस साइकिल में हिट यहाँ पे कर सकता है। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स में एनरोल नहीं करा या फिर आप यहाँ पे सिग्नल ग्रुप में ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसकी अधिक जानकारी आप डायरेक्टली मुझसे ले सकते हैं मेरी इस mail I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं ethereum के इवेंट्स के बारे में कि आखिरकार कौन-कौन से इवेंट ethereum में इस टाइम पे आने वाले हैं जो कि अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने यहाँ पे कॉइन मोमो को ओपन कर लिया है जहाँ पे कि हमें सारी इन्फॉर्मेशन एक बार में मिल जाती है। एंड अगर हम यहाँ पे न्यूज़ एंड इवेंट के सेक्शन के अंदर आके देखते हैं तो ethereum का एक अभी 14 अप्रैल को एक HardFork आने वाला है जिसका नाम है Berlin HardFork and second जो इसका आएगा वो 31 जुलाई को आएगा जो कि है LONDON HARDFORK. ये दोनों ही HardFork बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इवन that यहाँ पे जो, अ, विटालिक हैं उन्होंने और भी चीज़ें हमें बताई थी जो कि इस टाइम पे हम बात करें तो 10 मार्च से लेके कहीं ना कहीं इस मार्च के महीने में या फिर आने वाले अगले महीने में इंप्लीमेंट यहाँ पे होने वाली थी, जिसमें सबसे पहली चीज़ थी कि कहीं ना कहीं ethereum की जो आप कह सकते हैं स्केलेबिलिटी का जो इशू था उसको कहीं ना कहीं यहाँ पे सॉल्व करा जा रहा है और इसको हंड्रेड एक्स तक की ज़्यादा मास स्केल पे लाया जाएगा। हम सभी को पता है कि अगर हम लोग आज के टाइम पे बात करते हैं तो ethereum की जो स्केलिंग कैपेसिटी है वो है 15 ट्रांजैक्शन पर सेकंड यानी कि टीपीएस, जिसको कि यहाँ पे इंक्रीज करके 1000 टीपीएस तक करने की यहाँ पे कोशिश करी जा रही है। और ये सारा की सारा जो काम होगा ये बेसिकली होगा यहाँ पे लेयर 2 सॉल्यूशंस के थ्रू जो कि यहाँ पे ethereum के ऊपर अप्लाई करे जाएंगे और इसके थ्रू यहाँ पे हंड्रेड एक्स इसकी कैपेसिटी यहाँ पे बढ़ जाएगी, जिसका नाम है रोल आउट, अ, या रोल अप करके, जो कि इसके ऊपर अप्लाई करा जाएगा। और ये सॉल्यूशन इसलिए अप्लाई करा जा रहा है जो कि ethereum 2.0 हमने देखा था जो कि प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पर शिफ्ट हुआ था, वहाँ पे ये सारी चीज़ें रोल अप हो रही हैं। एंड इसमें अभी क्योंकि शार्डिंग के अंदर टाइम है, शार्डिंग एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे कि आप कह सकते हैं कि ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे, अ, ethereum के उससे पहले ही इस प्रोसेस को अप्लाई करा जा रहा है। और ये प्रोसेस क्योंकि सेकंड लेयर पे है तो जो भी ethereum के अंदर ट्रांजेक्शन होगा पहले वो ऑफलाइन सेव होगा एंड बाद में उसको ऑनलाइन या फिर हम कह सकते हैं कि जो मेन ethereum की ब्लॉकचेन है उसके ऊपर यहाँ पे रखा जाएगा, जिससे कि ये पॉसिबल है कि 15 ट्रांजेक्शन पर सेकंड जो अभी तक यहाँ पे हो पा रहे थे उनको कहीं ना कहीं 1000 से लेके 4000 ट्रांजेक्शन पर सेकंड तक खींचा जा सकता है अभी फिलहाल में जब तक शार्डिंग यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रही है। तो ये एक मेजर अपडेट थी जो कि ethereum के अंदर आ रही है और इस अपडेट का मे भी शायद 10 मार्च से यहाँ पे चालू हो गई है, इसके अपडेट्स धीरे धीरे पुशअप करना, जो कि मार्च के एंड या फिर आने वाले अगले महीने के फर्स्ट, अ, 15 डेज के अंदर ये चीज़ें रोल आउट यहाँ पे हो जाएंगी। सेकंड दोस्तों जो यहाँ पे मेजर अपडेट है जो कि मैंने आपको बताई, सबसे पहला है बर्लिन HARDFORK जो कि आने वाला है 14 अप्रैल को। और बर्लिन HARDFORK जो है वो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब सारी अपडेट्स बेसिकली इंपॉर्टेंट है। पर बर्लिन अगर हम लोग बात करते हैं बर्लिन HARDFORK के बारे में तो यहाँ पे गैस की एफिशिएंसीज, क्योंकि हमसे पता है कि गैस के अंदर कितने ज़्यादा प्राइसेस में, अ, चेंजेस हो रहे हैं, प्लस जो कोड होता है वो जो ethereum virtual machine read करती है उसको और ज़्यादा बेटर बनाया जाएगा। और यहाँ पे जो डीडोस अटैक होते हैं, जो कि आपने देखा होगा कि किसी भी नए जो प्रोटोकॉल्स आते हैं वो यहाँ पे हैक हो जाते हैं, उन सभी के अगेंस्ट यहाँ पे प्रोटेक्शन भी इससे मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस यहाँ पे जो 5 EIP proposal थे जो मैंने आपको बहुत टाइम पहले भी बताए थे, आप ये वाले प्रपोजल देख सकते हो यहाँ पर। तो ये जो प्रपोजल थे ये पहले भी दिए गए थे, हर प्रपोजल में अपना अपना एक काम था और उसी प्रपोजल को इस क्या कह सकते हैं कि जो बर्लिन HARDFORK है वही एक उसका पार्ट है। प्लस बर्लिन अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं अनाउंसमेंट की तो इसकी डेट्स भी हमारे पास है, जहाँ पे कि अगर आप देखें तो इसको बेसिकली चार पार्ट में डिवाइड करा गया है। सबसे पहले है रॉबस्टन, रॉबस्टन और आपका गुले और रिंकी बाई, ये तीनों की तीनों टेस्टनेट है और इसके बाद इसका मेन नेट आएगा। तो टेस्टनेट 10 मार्च 2021 को स्टार्ट हो चुका है, फिर 17 को, फिर 21 को और उसके बाद फिर लास्ट 14 अप्रैल जिस दिन बर्लिन HARDFORK होने वाला है उसी दिन यहाँ पे सारी चीज़ों को लाइनअप करा गया। तो ये दोस्तों एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप कह सकते हैं आप ethereum के लिए, जहाँ पे कि ethereum के प्राइसेस बढ़ सकते हैं। लेकिन इससे भी बड़ी और सबसे खास अपडेट जो है वो आएगी यहाँ पे LONDON HARDFORK में, जो कि है जुलाई के अंदर। तो बेसिकली इसका नाम है यहाँ पे ethereum EIP 115 जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। एंड अगर इसकी बात करें कि आखिरकार ये पूरा प्रोसेस क्या है तो मैं आपको इसको एक डायग्राम से समझाता हूँ। तो आप ये मानिए कि अभी करंटली जो ethereum है, जब आप उसमें कोई भी पेमेंट यहाँ पे करना चाहते हैं तो आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं, स्लो, एवरेज, फास्ट और एक और ऑप्शन होता है जो कि है एडवांस का। अगर अभी हम बात करें तो अभी जो फीस है वो बहुत ज़्यादा वेरी करती है कि मार्केट में कितनी ज़्यादा डिमांड है, कितनी ज़्यादा चीज़ें हैं और हमें बहुत ज़्यादा हाई फीस यहाँ पे पे करनी पड़ रही है। और इवन that अगर मान लीजिए आपको कोई ट्रांजेक्शन करना है जिसमें कि आप शायद पाँच डॉलर की फ़ी पे कर रहे हो, लेकिन आपके दोस्त को भी ट्रांजेक्शन करना है और वो यहाँ पे अगर वो टेन डॉलर या ट्वेल्व डॉलर की फ़ी पे कर देता है इस एडवांस पैटर्न में जाके इसके अंदर जो सेटिंग्स है उसमें और ज़्यादा फीस ऐड करके, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो माइनर्स है वो उसको पहली प्रायोरिटी देंगे और आपका ट्रांजेक्शन स्टक यहाँ पे हो जाएगा। और इसी सिनेरियो के चक्कर में जब भी कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च होता है या कोई कॉइन लॉन्च होता है उस टाइम पे आप ये कह सकते हैं कि ethereum की फीस इतनी ज़्यादा स्काई रॉकेट कर जाती है कि एक नॉर्मल पर्सन के लिए वो कंट्रोल में नहीं होती। और ethereum network के ऊपर अगर उसको कुछ भी काम करना है वो यहाँ पे पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो जो पर्सन हाई फी देता है उसका ट्रांजेक्शन पहले हो जाता है और माइनर्स यहाँ पे पार्टी करते हैं क्योंकि उनको खूब सारा पैसा एज अ फी के तौर पे यहाँ पे मिलता है। तो ये अभी के करंट सिनेरियो था जिसमें कि क्या होता था, अगर आपने कोई कम फीस दी या फिर आपने कुछ भी करा तो आपका ट्रांजेक्शन या तो पेंडिंग होता था या फिर वो स्टक हो जाता था ब्लॉकचेन के अंदर दो से तीन दिन तक। लेकिन अब ये जो यहाँ पे E I P one one five का जो सॉल्यूशन है, वन वन फाइव नाइन का जो हमें सॉल्यूशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इसके अंदर बहुत शानदार काम कराया गया ethereum की टीम के हिसाब से। हालांकि इसमें भी एक छोटा सा बग है, बट ठीक है, आप उसको एक तरीके से थोड़ा इग्नोर कर सकते हो। तो अब जो भी आप ethereum का ट्रांजेक्शन यहाँ पे करोगे, बेसिकली उसके अंदर दो चीज़ें हो सकती हैं। सबसे पहला होगा एक बेस फी, यानी कि उसमें एक बेस फी फिक्स होगी। ये जो बेस फी होगी ये बेसिकली नेटवर्क के कंजेशन के हिसाब से होगी कि अभी नेटवर्क में कितना कंजेशन है और क्या प्राइसेस यहाँ पे चल रहे हैं। बट हाँ, ये जो बेस फीस है, अब ऐसा नहीं है कि आप एक ट्रांजेक्शन करने के लिए सिक्सटी सेवेंटी एटी डॉलर दे रहे हो, मे बी शायद एक डॉलर दो डॉलर के आसपास एक बेस फी आ सकती है। बेस फी का भी कोई भी कैलकुलेशन नहीं आया है, लेकिन हाँ एक बेस फी को बात करी गई है एंड बेस फी बहुत ज़्यादा नहीं रखी जाएगी जिससे कि सभी लोग यहाँ पे काम कर सकें। दूसरा होगा दोस्तों यहाँ पे टिप, और ये जो टिप होगी ये बेसिकली माइनर्स को दी जाएगी। मान लो आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है, आपको कुछ प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेट करना है, तो उस टाइम पर आप चाहते हो कि आपका जो भी आपने अपनी तरफ से फीस दी है, जो भी आपका ट्रांजेक्शन है वो जल्दी हो जाए एज़ कंपेयर दूसरे लोगों से, तो आप यहाँ पे टिप का सिस्टम होगा जो कि आप दे सकते हैं। अब इसके अंदर सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होगा कि जो भी बेस फी यहाँ पे काउंट होगी वो सीधे के सीधे ethereum उसको बर्न कर देगा, और ये बर्निंग जो प्रोसेस होगी ethereum की सप्लाई को कम करने में हेल्प करेगी, जिससे कि यहाँ पे ethereum डी इन्फ्लेशनरी असेट के तौर पे यहाँ पे बन जाएगा। प्लस यहाँ पे जो आप टिप दोगे वो जाएगी सीधे माइनर के पास। तो अगर मान लो आप, आ, आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है आज के टाइम में और आपको ये ट्रांजेक्शन कैसे भी करना है, तो आप, आप कह सकते हैं कि आप माइनर को थोड़ा सा टिप दे सकते हैं और उस टिप को देने के बाद माइनर आपके ट्रांजेक्शन को थोड़ा प्रायोरिटी पे यहाँ पे ले लेगा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको टिप देना ही है, टिप एक ऑप्शनल चीज़ हो जाती है जो कि आप दे सकते हैं अगर आपको हरी है। लेकिन अगर आपको इतनी ज़्यादा हरी नहीं है, आप चाहते हैं कि आपका ट्रांजेक्शन अगर दो तीन घंटे में भी आ रहा है तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो आप बेस फी के साथ जा सकते हैं, जिससे कि आपकी फ़ीस बहुत ज़्यादा कम लगेगी और आपका ट्रांजेक्शन ईजी ऑफ कॉस्ट यहाँ पे हो जाएगा। प्लस जो बेस फी होगी ये वेरी करेगी। ये वेरी किस तरीके से करेगी कि आप मान लो इस तरीके का आपके पास एक मीटर है जिसमें अगर आपका जो गैस फी का मीटर है वो फिफ्टी परसेंट के ऊपर जाता है तो आपकी गैस फी का जो प्राइस है वो इंक्रीज हो जाएगा, और अगर ये कंजेशन, आप इसको ज़्यादातर कंजेशन कह सकते हैं, ये फिफ्टी परसेंट के नीचे आता है तो आपका जो बेस फी है वो यहाँ पे कम हो जाएगा। तो ये पूरा की पूरा प्रपोजल है और इस प्रपोजल के कारण यहाँ पे अनुमान लगाया जा रहा है कि जो ethereum है उसके प्राइसेस स्काई रॉकेट करना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम आज ethereum की बात करते हैं, ethereum की टोटल सप्लाई की, हालांकि इसकी टोटल सप्लाई तो बेसिकली अभी अनलिमिटेड है, I think ethereum two point zero में सॉल्व हो जाएगा, लेकिन अभी यहाँ पे सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें तो वन वन फाइव मिलियन के आसपास है। अब आप खुद सोच सकते हो कि अगर ये सप्लाई इतनी ही रहती है और इसमें से जो फीस जा रही है वो कहीं ना कहीं बर्न हो रही है और यहाँ पे जो सप्लाई वो कम हो रही है, तो इसका सीधा सीधा इफेक्ट प्राइजेस के ऊपर यहाँ पे पड़ने वाला है। तो ये दोस्तों दो मेजर इवेंट है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ethereum के लिए। इस टाइम पे आने वाले जो ethereum टू पॉइंट जीरो के फेसेस हैं जो मैंने पिछली वीडियो में भी कन्वर्ट करे थे, आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, तो उसके अंदर मैंने बताया था कि जो ethereum टू पॉइंट जीरो है उनमें कितने फेसेस आने वाले हैं और वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक यहाँ पे अप्लीकेबल हो पाएंगे।
तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों इसके फंडामेंटली, जो कि आप समझ गए होंगे कि कितनी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें लाइनअप में यहाँ पे आ गई हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग टेक्निकल्स की, क्योंकि आप लोग थोड़ा टेक्निकली भी चीज़ें देखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो अगर हम लोग यहाँ पर ethereum को सबसे पहले डॉलर पेयर में देखने की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं जो ethereum है उसने अभी अपना जो एक कह सकते हैं जो डाउन ट्रेंड इसको फिनिश करके एक नई रैली स्टार्ट करी है। और अगर आप अभी बॉटम से देखने की कोशिश करें तो कहीं ना कहीं ethereum ने बॉटम से अभी तक ट्वेंटी थ्री एक्स का ऑलरेडी रिटर्न यहाँ पे दे दिया है। तो जिन लोगों ने बॉटम में उसके नियरेस्ट आसपास बाय करा है वो ऑलरेडी यहाँ पे ट्वेंटी एक्स के रिटर्न में चल रहे हैं। लेकिन अगर आप अभी भी ethereum को देखें तो it just a starting है ethereum की। और अगर हम पिछली रैली से कंपेयर करते हैं तो पिछली रैली बॉटम से लगभग ट्वे-, अ, कह सकते हैं कि टू फोर्टी परसेंट की ग्रोथ मिली थी। तो अगर इस रैली के कंपैरिजन में हम इस टाइम पे देखने की कोशिश करते हैं इस रैली को, तो लगभग लगभग जो प्राइसेस हैं अगर यहाँ पे हमें वन हंड्रेड परसेंट या वन टेन परसेंट के आसपास का भी रिटर्न मिलता है तो लगभग लगभग नौ हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में ethereum का प्राइस यहाँ पे डॉलर वाइज जा सकता है। एंड इसका दूसरा रीज़न सिंपल सा है, क्योंकि हम सभी को पता है कि ethereum का जो एक फ्रैक्शन ऑफ यूनिट की अगर हम लोग बात करते हैं तो हम हमेशा यही कहते हैं कि ये, अ, एक bitcoin में आप बत्तीस ethereum के आसपास ले सकते हो। अगर उस कैलकुलेशन के हिसाब से भी देखें तो पॉसिबिलिटी हो सकती है कि अगर bitcoin यहाँ पे, अ, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के आसपास यहाँ पे जाता है इस पोजीशन में, तो कहीं ना कहीं ethereum अपने आप को टेस्ट करने की ज़रूर कोशिश करेगा टेन थाउजेंड डॉलर को, ताकि उसका जो एक एवरेज प्राइसेस हैं वो यहाँ पे बन सकें। और अगर आपको twenty, अ, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ज़्यादा लगता है और आप वन लाख के हिसाब से भी बात करते हैं तो भी एटलीस्ट अगर उसका टेन परसेंट की बात करें तो कहीं ना कहीं ethereum try करेगा एट थाउजेंड से टेन थाउजेंड के बीच में रहने का। प्लस अगर आप यहाँ पे थोड़ा सा फिबोनाची के अकॉर्डिंग देखने की कोशिश करते हैं पिछले चार्ट्स के, अ, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फिबोनाची जो हम लोगों को एकदम लास्ट पॉइंट पे डॉलर वाइज यहाँ पे चीज़ें बता रहा है वो है करीबन पंद्रह हज़ार डॉलर की। और अगर हम थोड़ा सा नीचे देखें जो कि हमारा एक फेवरेट लेवल भी होता है फिबोनाची में सेवन नंबर का, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं प्राइसेस टेन थाउजेंड डॉलर तक हिट करते हुए हमें मिल सकते हैं। तो ये दोस्तों है पूरा के पूरा जो कि आप इसको देख सकते हैं। हालांकि मैंने एक सेपरेट वीडियो में ऑलरेडी कवर भी चीज़ें करी हुई हैं। और वहीं पर अगर हम लोग बात करते हैं ethereum के btc पेयर के बारे में, क्योंकि btc पेयर में भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर यहाँ पे प्राइस बढ़ता है तो एटलीस्ट ये उम्मीद रहेगी कि जो मार्केट है वो अपने प्रीवियस हाई को टेस्ट यहाँ पे करेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी बहुत सारे कॉइन पंप हो रहे हैं, इवन वो अपना पिछला हाई तोड़ के भी और टू से थ्री एक्स यहाँ पे हो जा रहे हैं। तो क्योंकि ethereum इन सब का किंग है, या फिर आप कह सकते हो कि ethereum ही इन सब का एक जनरेटर है, तो ethereum में भी पॉसिबिलिटी है ये सारी चीज़ें पॉसिबल होने की। इवन that market इसके ऊपर भी जा सकता है, बट क्योंकि bitcoin का रेट उस टाइम पे हाई होगा और अगर इसके डॉलर वैल्यूज़ भी बढ़ते हैं और हम एवरेज की बात करें तो लगभग ethereum अपने प्रीवियस हाई को यहाँ पे टेस्ट कर सकता है। बाकी अगर आपको थोड़े से और ज़्यादा इसमें नीचे के लेवल्स देखने हो तो अभी के लिए जो हमारा टारगेट है वो है यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर नाइन। इसके बाद हम टारगेट देखेंगे ज़ीरो पॉइंट वन का, एंड इसके बाद जो प्रीवियस इसका हाई था ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी वो हमारा एक मेजर हाई होने वाला है जहाँ पे कि ethereum का जो bitcoin प्राइसेस है वो वहाँ पे टेस्ट कर सकते हैं। अब bitcoin प्राइसेस में थोड़ा सा ये हो सकता है कि bitcoin एक बार पिक करे और जब वो डंप करना स्टार्ट करे तब मे भी शायद ethereum का प्राइस यहाँ पे bitcoin पेयर में स्टार्ट हो सकता है ग्रो करना। बट जो भी चीज़ें हमें आने वाले कुछ टाइम में पता पड़ जाएंगी। बट जो हम एक मेजर टारगेट है उसको यहाँ तक एटलीस्ट 0.15 तक हम लेके यहाँ पे चल सकते हैं कि ethereum अगर $10,000 होता है तो bitcoin पेयर में भी प्राइसेस जो है वो 0.15 के आसपास या 0.12 मिनिमम हम कह सकते हैं यहाँ तक टेस्ट कर सकते हैं। हालांकि टीए पर मैंने एक सेपरेट चीज़ बना दी थी, ये पूरा का पूरा एक फंडामेंटल चीज़ थी। I hope आपको चीज़ समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर कुछ डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो और कमेंट करके, अ, मुझे बता सकते हो कि आपको क्या इश्यूज है, तो नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को कवर यहाँ पे कर लेंगे। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद हो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करेगा। चैनल पे दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साइड में दिए गए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक have a great day and bye bye.